बुक रीडिंग तो चलिए बच्चों आप सब अपनी हिंदी की बुक ओपेन कीजिए हमारे बुक का नाम है शब्द ग्यान तो आज हम पढ़ेंगे पहले पेज नमबर 17 17 आप सब भी पेज नमबर 17 ओपेन कीजिए संपूर्ड वर्ड माला देखे बच्चों यहां दिया हुआ है स्वर वे वर्ड जिनकी मात्राएं लगती हैं स्वर कहलाते हैं यह संख्या में तेरा होते हैं तो चलिए पहले इसको रीट करते हैं अ आ छोटी बड़ी छोटा उ बड़ा उ री ए ए और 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 अंग अ ओके बच्चों चलिए अब हम इसको काउंट करेंगे देखते हैं यह थर्टीन है वन टू थ्री फॉर फाइव सिक्स सेवें एट नाइन टेन लेवें टूवें थर्टीन तो बच्चों यह देखिए पूरे कंप्लीटली यह थर्टीन है स्वार कितने होते हैं थर्टीन तो इसको बच्चों आप लर्ण कीजिए और रिट कीजिए चलिए अब वेंजन वर्ण भी देख लेते हैं वे वर्ण जिन पर मात्राएं लगाई जाती हैं वेंजन कहलाते हैं यह संख्या में तैतीस होते हैं तो चलिए वेंजन रिट करते हैं का खा गा घा अंगा च छ ज ज ज ज ज ज इयां ट ठ ठ द ध अड त थ द ध ध न प फ ब भ म य र ल व श श श स ह ओके बच्चो अब यहां पर देखिए सन्युक्त वेंजन जो वर्ण दो वर्णों से मिलकर बनते हैं सन्युक्त वेंजन कहलाते हैं यह संख्या में चार होते हैं इन पर भी मात्राएं लगती हैं च्छ त्र ग्य श्र तो बच्चो हम इन पर भी मात्राएं लगा सकते हैं अतिरिक्त वेंजन यह वेंजन संख्या में दो होते हैं तथा इन पर भी मात्राएं लगाई जाती हैं अड और ध ओके बच्चो तो आप घर पे इसको read कीजे और learn भी कीजे Thank you